फिर वहनाओं पर चड़कर पार गया और अपने नगर में आया और देखो कई लोग एक जोले के मारे हुए को खाट पर रखकर उसके बास लाए येशु ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा ये पूत्र ठांडस्वान तेरे बाप शमा हुए और देखो कई शास्री ने है सोचा कि यह तो परमेशर के निल्ला करता है येशु ने उनके मन की बाते मालूम करके कहा कि तुम लोग अपने अपने मन में पुरा विचार क्यों कर रहे हो सहज क्या है यह कहना कि तेरे पाप शमा हुए या यह कहना कि उठ और चल पिर पारे लोई से कहा उठ अपनी खाट उठा और अपने घर चला जा वह उठकर अपने घर चला गया लोग यह देखकर दर गए और परमेशर की महिमा करने लगे जिसने मनुश्यों को ऐसा अधिकार दिया है वहां से आगे बढ़कर येशु ने मती नामक एक मनुश्य को मैसूर की चोकी पर बैठे देखा और उससे कहा मेरे पीचे हो ले वह उठकर उसके पीचे हो लिया और जब घर में भोजन करने के लिए बैठा तो बहुतुए मैसूर लेने वाले और पापी आगर येशु और उसके चेलों के साथ खाने बैठे यह देखकर फरीसियों ने इसके चेलों से कहा तुम्हारा गुरु मैसूर लेने वालों और पापियों के साथ क्यों खाता है उसने यह सुनकर उन से कहा वैद भले चंगों को नहीं परंतु बिमारों को आवश्चक है तो तुम जाकर इसका अर्थ सीख लो कि मैं बलिदान नहीं परंतु दया चाहता ह क्योंकि मैं धर्मियों को नहीं परंतु पापियों को बुलाने आया तब यहुन्ह के चेलों ने उसके पास आको चाहा क्या कारण है कि हम और परीफी इतना उमवाज करते हैं पर तेरे चेले उक्वास नहीं करते हैं गेश्चु ने उन से कहा क्या बराती जब तक धूला उ पर नहीं लगता क्योंकि वह पैबन पहरावन से और कुछ पीच लेता है और वह अधिक फट जाता है और नया दाकरस पुरानी मश्कों में नहीं भटते हैं क्योंकि ऐसा करने से मश्के फट जाते हैं और दाकरस बह जाता है और मश्के नाश हो जाते हैं परंतु नया दाक प्रणाम किया और कहा मेरी पुत्री अभी मरी है प्रणतु चलकर अपना हाथ उस पर रख तो वह जीवित हो जाएगी येशु ने उपकर अपने चेलो समें उसके पीछे हो लिया और देखो एक इस्त्री ने जिसके बारे वर्ष से लवु भैता था उसके पीछे से आकर उसके वस्त्र के आचर को चुड़िया क्यूंकि वह अपने मन में कहती थी कि यदि मैं उसके वस्त्र को ही चुड़ूंगी तो चंगी हो जाओंगे येशु ने फिरकर उसे देखा और कहा फुत्री धांडस पान तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है तो वह इस्त्री उसी घड़ी चंगी हो गई जब येशु उस सर्कार की घर में पहुंचा और बासली वजाने वालों और भीड को भुलड मचाते देखा तब कहा हट जाओ लड़की मरी नहीं पर सोती है इस पर वे उसकी हसी करने लगे परन्तु जब भीड निकाल दी गई तो उसने भीतर जाकर लड़की का हाथ पकड़ा और वह जी उठी और इस बात की चर्चा उस सारे परदेश में फैल गई जब येशू वहां से आगे बढ़ा तो दो अंधे उसके पीछे यह भुकारते हो चले कि यह दाउत की संतान हम पर दया कर जब वह घर में पहुँचा तो वह अंधे उसके पास आए और येशू ने उनसे कहा क्या तुम्हें विश्वास से कि मैं यह कर सकता हूँ उन्होंने उससे कहा हाँ परभू तब उसने उनकी आखे शूकर कहा तुम्हारे विश्वास के अनुसार तुम्हारे लिए फो और उनकी आखे खुल गई और येशू ने उन्हें चिता कर कहा कि साबधान कोई इस बात को ना जान पर उन्होंने निकल कर सारे परदेश में उसका रिश पैला दिया जब वे बाहर जा रहे थे तो देखो लोग एक भूंगे को जिसमें दुष्टात्मा थी उसके पास लाए और जब दुष्टात्मा निकाल दी गई तो भूंगा बोलने लगा और भीर ने अचमबा करके कहा कि इसराइम में ऐसा कभी नहीं देखा गय और उनकी सभाव में उगदेश करता और राजे कसु समचा प्रचार करता और हर प्रकार की बीमारी और दुफलताओं को दूर करता रहा जब उसने भीर को देखा तो उसको लोगों पर तरस आया क्योंकि वे उन भेडों की नाई जिनका कोई रखवाला नहीं वे आकुर और भटके हुए से थे तब उसने अपने चेलों से कहा पके खेट तो बहुत हैं पर मजदूर थोड़े हैं इसलिए खेट कि स्वामी से बिनिती करो कि वह अपने खेट काटने के लिए मजदूर खेट देए